अस्सलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत जरूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ कि सुबह जब हम लोग ब्रश करने बातरूम में जाते हैं तो अक्सर नीन में होते हैं और हम बिना कुछ देखें आखे बंद करें अक्सर बच्चे के अंदर भी आदत होती है आखे बंद करके ब्रश करना शुरू कर देते हैं आज सुबह जब मैं अपने बातरूम में गई तो मैंने देखा कि वहाँ पर मेरे ब्रश में ये सांप का छोटा सा बच्चा इस तरीके से फसा हुआ था अगर मैं बगएर देखे उसको यूस कर लेती इस पर पेस्ट लगा कर मूँ में डालती तो शायद ही सांप का बच्चा सीधा मेरे मूँ में होता लेकिन इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आप अपने बच्चों को ये चीज़ दिखाएं कि सांप किस तरीके से बल मारकर इस तरह ब्रश में बैठ सकता है और अगर आप उसे धोई बगएर सोप को सोप में भी हो सकता है सोप में या ब्रश में अगर आप बिना चेक करें उसको आप ब्रश करना शुरू कर देंगे तो इसके अंदर कोई भी कीड़ा वगएरा छुपकर आपके मूँ में जा सकता है ये इस तरीके से बैठा हुआ है ये कि ये निकल नहीं पा रहा है फस गया है इसके अंदर और ये जिन्दा है ये देखिए ये देखिए ये पूरा साप का चोटा सा बच्चा है जो कि इसके अंदर फस फस चुका है ये देखिए और ये जिन्दा है अभी भी ये अभी भी जिन्दा है ये देखिए ये देखिए ये देखिए तो इस चीज़ का बहुत खास खयाल रखे हैं आप लोग और प्लीज प्लीज इसे अपने बच्चों को दिखाईए ताकि किसी के लिए आगे ये सबखो और किसी के साथ ये हा सना हो